हेलो एवरीवन, जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिखा हुआ how to create HTML program. उसके लिए सबसे पहले हमें नोटपैड पर जाना होगा। ये मैंने जैसे कि नोटपैड ओपन कर लिया है और उसके बाद हम HTML का कोड लिखेंगे। HTML का कोड लिखने के लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले HTML लिखा। जब भी हम HTML का प्रोग्राम बनाते हैं तो हमारी जो फर्स्ट फाइल होती है वो होती है HTML और उसे हम एंगुलर ब्रैकेट्स में लिखते हैं। सेकेंडली हम लोग लिखते हैं हेड। हेड का बेसिकली मतलब होता है एक इंफॉर्मेशन को कंटेन करना, यानी एक प्रोग्राम की पूरी इंफॉर्मेशन जहाँ पर कंटेन होती है उसको हम बोलते हैं हेड। ये हमें ब्राउज़र को इंफॉर्मेशन देखता है कि ये प्रोग्राम किस लिए है, ठीक है। और हेड को भी हम लोग एंगुलर ब्रैकेट्स में ही बंद करते हैं। जब भी हम HTML बनाएंगे सेकेंडली हम लोग क्या बनाएंगे, हेड, ठीक है। इतना क्लियर हुआ आप लोगों को। अब देखिए इसमें क्या करते हैं, हेड, जैसे कि मैंने यहाँ पे अगला लिखा हुआ है टाइटल। टाइटल क्या करता है, जैसे आप लोग कभी भी किसी को एक लेटर भेजते हो तो लेटर में अपना नेम वगैरह भेजते हो ना कि वो किस लिए भेज रहे हो आप। सिमिलरली टाइटल में भी क्या होता है कि वो जो प्रोग्राम है वो किस पर्पस से है, उसका क्या नेम है, वो हम लिखते हैं। जैसे कि मैंने टाइटल में लिखा फर्स्ट पेज, आप अपना टाइटल में अपना नेम भी लिख सकते हैं। टाइटल को मैंने क्लोज़ कर दिया और टाइटल को क्लोज़ करने के लिए मुझे एंगुलर ब्रैकेट्स में एक स्लैश लगाना होगा और मैंने इस तरीके से क्लोज़ कर दिया है। आफ्टर that मैं क्या करूँगी, टाइटल के जस्ट बाद मुझे क्या करना पड़ेगा, हेड को क्लोज, क्योंकि टाइटल के बाद ही हेड क्लोज होता है, it's a rule, ठीक है। आप जैसा यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद मैंने HTML को क्लोज कर दिया। अब क्या होगा, इस फाइल को मुझे क्या करना होगा, सेव। तो सेव एस में मैं गई और सेव एस में जाकर जैसे कि मैंने अपने कंप्यूटर में ई ड्राइव में गई तो ई ड्राइव में जाकर, ठीक है, देखो ई ड्राइव में गई तो ई ड्राइव में जाकर मैंने एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर लिया और न्यू फोल्डर जो मैंने क्रिएट करा है that is a 10th HTML, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने एक न्यू फोल्डर क्रिएट कर दिया। इसके बाद क्या किया है मैंने, इस 10th HTML programme के नाम से एक मैंने न्यू फोल्डर क्रिएट कर दिया, ओके। अब इस फोल्डर को जैसे ही मैं ओपन करूँगी, सो इस फोल्डर को ओपन करने के लिए मैंने आपका फाइल जो सेव करी है मैंने सेव कर दिया first.html। जब भी मुझे कोई फाइल को सेव करना होता है तो मुझे आगे .html लगाना होता है। ये HTML की फ़ाइल के लिए एक एक्सटेंशन होता है, ठीक है। अब ये मैंने फ़ाइल को सेव कर दिया है जैसा आप देख सकते हैं। अब मैं यहाँ पर my computer पे गई। My computer पे जाने के बाद मैंने अपनी ई ड्राइव खोली और जिस नाम से मैंने आपका भी क्या फोल्डर बनाया था उस फोल्डर पे मैं जाऊँगी। वो फोल्डर क्या था आप देख सकते हैं, class 10 HTML, और फर्स्ट नाम से सेव किया था first.html। तो यहाँ पे देखो आप देख सकते हैं क्रोम की यानी ब्राउज़र की फाइल बनकर आ गई है, ठीक है। अब जैसे ही मैंने इसको ओपन करा तो आप लोग देख सकते हैं ये ऊपर वाली साइड में फर्स्ट वेब पेज आ रहा है। यही मैंने टाइटल का नाम दिया था। सो जो टाइटल का नाम देती हूँ वही इधर आ जाता है, फर्स्ट वेब पेज आ गया है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पे आपको अभी तक सिर्फ ऊपर दिखाई दे रहा था फर्स्ट HTML यानी ब्राउज़र की स्क्रीन में ऊपर की साइड, बाकी पूरा प्लेन था। लेकिन आप चाहते हैं इस पेज पर भी कुछ ना कुछ लिखा आए, तो यानी एक फील देने के लिए, एक वेब पेज में फील देने के लिए आपको कुछ लिखना है तो आपको क्या लगाना होगा, बॉडी। जब तक आप बॉडी नहीं बनाओगे वो वेब पेज हमारा बिल्कुल प्लेन आएगा, उस वेब पेज पर कुछ भी कंटेंट नहीं होगा, कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं आएगी। अब बॉडी में मैंने लिखा this is a web page, this is web page, मैंने ये लिखा, बॉडी को क्लोज करा। और जब भी हम HTML का प्रोग्राम बनाते हैं एट सबसे लास्ट में हम लोग HTML को क्लोज करते हैं। मैंने अगेन फाइल पर गई, फाइल पर जाके मैंने सेव एज किया और सेव एज पर मैंने जब भी क्लिक किया सो एक इसी तरीके से फोल्डर था, उसमें मैंने लिख दिया सेव एज में 2.html। आप अपने नाम से भी लिख सकते हो, जब भी अपना नाम लिखोगे या कुछ भी लिखोगे .html लगाओगे। उसके बाद वापस से मैं ई ड्राइव पे गई, मैंने देखा वो मेरा फोल्डर कहाँ है। एक्चुअली मैंने वो दूसरे वाले फोल्डर में सेव कर दिया था, सो मैं उस फोल्डर को देखूंगी कि वो मेरा फोल्डर कहाँ है। अब वो फोल्डर मेरा मिल गया।